हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे kishori kripa channel में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको करवा चौथ पूजा की बहुत ही सरल विधि बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस दिन करवा चौथ माता की और गणेश जी का पूजन किया जाता है। तो सबसे पहले तो आप जो है सोलह श्रृंगार ज़रूर कर लें, हाथों में चूड़ियाँ पहन लें, शादी का चूड़ा अगर पहना जाता है वो पहन लें, मेहंदी लगा लें। उसके बाद आप एक चौकी लगाएं, चौकी पर लाल पीला गुलाबी कपड़ा बिछाएं। और देखिए, किसी किसी के यहाँ पे ये पूजा सुबह में होती है, किसी के यहाँ पे संध्या के समय होती है। तो हमारे यहाँ पर ये पूजा जो है संध्या के समय होती है। और करवा चौथ माता का आप फ़ोटो, कैलेंडर कुछ भी ले सकते हैं। और चावलों का या गेहूं का आसन देते हुए आप माता को विराजमान करें और चुनरी उड़ाएं। और चुनरी ना हो तो फिर आप कलावा रूपी वस्त्र भी पहना सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हमें लेना है करवा। तो करवा ना जो इसमें होल हो रहा होता है ना, इसका विशेष महत्व होता है करवा चौथ के दिन। और ये आप किसी धातु का भी ले सकते हैं, मिट्टी का भी ले सकते हैं। लेकिन आप ध्यान रखेंगे कि अगर हम मिट्टी का करवा लेते हैं ना तो उसे हमें दोबारा से इस्तेमाल नहीं करना होता है। लेकिन अगर धातु का करवा है तो उसे हम हर साल यूज़ में ला सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए, थोड़ा सा हमने चावलों का यहाँ पे अष्टदल कमल बना लिया है। आप चाहें तो सिंपल चावल की ढेरी करके उसके ऊपर आप अपना ये जो करवा है इसको रखेंगे और उसमें जल भर दें, थोड़े से चीनी और अक्षत डाल दें, ठीक है। उसके बाद हमने इसके ऊपर चावल रखे हैं और एक हम यहाँ पर दीपक रखेंगे। तो ये हो जाएगा हमारे दीप कलश की स्थापना। उसके बाद करवा माता की फ़ोटो के आगे हमने चावल की ढेरी करके एक दीपक हमने और रखा है और धूप बत्ती ले ली है, तो धूप दीप हम प्रज्वलित कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि सबके यहाँ पर करवा चौथ की पूजा ना अलग-अलग तरह से होती है। किसी के यहाँ पे दो करवे लिए जाते हैं, एक करवे में जल रखा जाता है और दूसरे करवे में आप जो है पंचमेवा भर सकते हैं, चावल गेहूं भर सकते हैं, या फिर जो चिवड़ा आता है ना, पोहा जिसे कहते हैं, वो भर सकते हैं। तो देखिए, सबके यहाँ पे पूजा का तरीका अलग होता है। तो सर्वप्रथम हम गणेश जी का पूजन करेंगे। तो हमारे फ़ोटो में गणेश जी बने हुए हैं, अगर आपके फ़ोटो में गणेश जी ना हो तो आप अलग से भी विराजमान कर सकते हैं, ठीक है। चौथ के पूजन में करवा माता की और गणेश भगवान जी की पूजा ज़रूर होती है। आज के दिन शिव परिवार की पूजा भी ज़रूर से करनी चाहिए। माता पार्वती से सुहाग लिया जाता है। तो हम सबको तिलक करेंगे, अक्षत चढ़ाएंगे। अच्छा, गणेश जी के लिए आपको दूर्वा मिल जाए या गुड़हल का फूल मिल जाए ना, तो आप ज़रूर से ले लीजिएगा, क्योंकि गणेश जी को अति प्रिय है। और उसके बाद देखिए, हम कलश का पूजन कर रहे हैं और मैंने ना कंठ पे उसके मौली बांध दी है, तो आप कंठ पर मौली ज़रूर से बांध दीजिएगा। उसके बाद देखिए, जो भी पुष्प हैं हमारे पास, हम पुष्पों से पूजन करेंगे। आपके पास फूल माला हो तो आप फूल माला भी पहना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, कई सालों से जैसे हम पूजा करते आ रहे हैं ना, हमें वैसे ही करनी चाहिए, ठीक है। हाँ, अगर आप पहली बार पूजा शुरू कर रहे हैं तो फिर आप सरल विधि से भी कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद देखिए सोलह श्रृंगार हम चढ़ाएंगे माता को। तो आप कुछ श्रृंगार सामग्री अपने लिए भी रख सकते हैं और जो आपको दान करनी है वो रखेंगे। मैं यहाँ पे दक्षिणा रख रही हूँ, आप यहाँ पे साड़ी रख सकते हैं, सूट रख सकते हैं, ठीक है। और ये जो श्रृंगार सामग्री है ये आप अपनी सास को, नंद को या फिर किसी भी सुहागन महिला को जो आपसे बड़ी हो उनके पैर छू करके आप ये दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखिए हम भोग लगाएंगे। तो भोग में मैंने यहाँ पे लड्डू बनाए हैं, बताशे रखे हैं और सिंघाड़े का भोग लगा रही हूँ मैं, क्योंकि मौसमी फल का भोग लगाया जाता है, ठीक है। और आप किसी भी फल का भोग लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स देखिए, वैसे तो हमारे यहाँ पे इस दिन जो है पुए और पूड़ी से पूजा होती है, तो आपके यहाँ पे होती हो तो आप भी ऐसे ही करें, ठीक है। उसके बाद देखिए एक लोटे में हमने जल भर के रखा है और इस पर हम स्वास्तिक बना लेंगे या फिर हम इस तरह से बिंदिया लगा लेंगे रोली से, तो इस कलश का भी पूजन हो जाएगा। और फ्रेंड्स उसके बाद हम सुनेंगे कथा। तो हाथ में आप गेहूं ले लें, चावल ले लें, जो भी आपके पास हो, क्योंकि खाली हाथ जो है व्रत की कथा नहीं सुनी जाती है। तो व्रत की कथा हमें ज़रूर से सुननी है। उसके बाद जो अक्षत हमने लिए हैं वो भगवान को थोड़े से अर्पित कर देंगे, थोड़े से हम जल के लोटे में डाल लेंगे। और कथा पढ़ने के बाद अब हम करेंगे आरती। तो मैंने यहाँ पे लौंग और कपूर से मैं आरती कर रही हूँ। पाँच या सात बार हम इस तरह से घुमाएंगे तो हमारी आरती मानी जाएगी। आप चाहें आप गणेश जी की, माता पार्वती की आरती भी कर सकते हैं, जो भी आपको आती हो, ठीक है। उसके बाद हम आरती को ठंडा कर देंगे और इस तरह से देखिए हमारी पूजा हो जाएगी संपन्न। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे आंचल से सुहाग लिया जाता है। जो चुनरी हमने ओढ़ी है ना पूजा करते समय, उस चुनरी से इस तरह से हम सुहाग लेते हैं माता पार्वती से। किसी किसी के यहाँ पे फ्रेंड्स करवा फेरने का रिवाज होता है तो वो करवा फेरे जाते हैं। अगर आपके यहाँ पे ये होता हो तो आप ज़रूर से करें। पूजा में रही कमियों के लिए माता से क्षमा मांगें, आशीर्वाद लें। और उसके बाद देखिए जब चंद्रमा निकल आएगा ना, उसके बाद जो हमने ये कलश रखा है ना, दीप कलश, इसे हम छत पे लेके जाएंगे। और ये जो दीपक जल रहा है ना कलश के ऊपर, ये हम ऊपर जला हुआ छोड़ के आएंगे चंद्रमा की, जहाँ हमें पूजा करनी है, ठीक है। और जो माता की फ़ोटो के आगे जो दीपक जल रहा है, जब तक हमारी चंद्र देवता की पूजा नहीं हो जाएगी तब तक ये दीपक हमारा जलता रहेगा। तो चंद्रमा की पूजा के बाद जब हम नीचे आएंगे तो जो भी हमने सुहाग सामग्री निकाली है वो हम दान में दे देंगे, जिसको भी देनी है आप अपने बड़े से किसी को दान में दें और उनका आशीर्वाद लें। जो भी भोग प्रसाद रखा है वो आप वितरण कर दें सब में। और जो भी चीज़ें आपने दान में निकाली हैं वो आप अगले दिन भी किसी को दान में दे सकते हैं इस प्रकार से। और देखिए चौकी आपको अगले दिन हटानी है, ठीक है। चावल आप पक्षियों को डाल देंगे और माता की फ़ोटो आप संभाल के रख लेंगे। तो फ्रेंड्स पूजा की बहुत ही सरल विधि मैंने आपको बताई है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।